प्यारी विच्वास की इस वीडियो में आपको पढ़ाने जा रहा हूं सब्द और वाग के अब हमको जानना है कि सब्द का परिभासा सब्द किसे काते हैं दो या दो से अधिक वर्नों का सार्थक समू सब्द कहलाता है सब्द कहलाता है जेसे औ जोड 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 गो जोड रो बराबर क्या हुआ अजगर ये चारो सब्द मिलके क्या बन गया अजगर फिर अजगर का अर्थ एक जानवर का नाम फिर है गो जोड रो जोड अजगर का अर्थ कुछ नहीं होता है जेसे आपने उपर देखा गर अजगर का अर्थ होता है गरज का अर्थ नहीं होता है परन्तू अजगर का अर्थ होता है इस परकार हम कर सकते हैं कि वर्नों के सार्थक मेल से सब्द बनता है वर्नों के सार्थक मेल से क्या बनता है? सब्द बनता है अब है वाग की सेंटेंस दो या दो से अधिक सब्दों का सार्थक समू जो पूरा भाव परकट करे कता है दो या दो से अधिक सब्दों का सार्थक समू जो पूरा भाव परकट करे वाग की कहलाता है उसे क्या कहते हैं वाग की कहते हैं इसमें उधारन क्या दिया है कोयल उसके बाद है जोड का चिन दिया है गीत फिर है जोड का चिन फिर है गवाकर फिर जोड का चिन है फिर रही फिर जोड है उसके बाद है बराबर कोयल गीत गा रही है इस सब्द पुरा जोड नेक बाद क्या बन गया इस सेंटेंस हो गया को कोयल उसके बाद फिर देखिए एक बना है दूसरा है जोड रही फिर है जोड गा फिर जोड फिर गीत फिर जोड जोड का चिन है फिर कोयल इस पूरा सेंटेंस क्या गया है है रही गीत है रही गा गीत कोयल इसकोई सेंटेंस है नहीं, सही नहीं है, जैसे आपने देखा, उपर देखा कोयल गित गा रही है, सही वाक्य है, क्या है, कोयल गित गा रही है, उपर वाला क्या है, सही है, लेकिन नीचे वाला, गा रही सही, देखे, कोयल गित गा रही है, सही वाक्य है, परंतु, चित्र में भी देखे, कोयल क् पेड़ की डाली पर बेट करके गा गीत कोयाल का कोई असपस्ट सब्द नहीं है यह गलत वाकिया इस परकार हम कर सकते हैं कि सब्धों का सार्थक मेल से वाकिं बनता है सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें जय हिन जय भारत